जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों आज हम आप लोगों को फिर से बताएंगे मैथ्स का Viral Objective Question और ये रामबाण का तीसरा क्लास होगा। दोस्तों इस क्लास में आपको 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे जो कि हर साल बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। और आप सभी को पता है 14 फरवरी को, 14 फरवरी को मैथ्स में तबाही मचा के आना है। तो ये जितना भी 25 क्वेश्चन बताएंगे ये आप लोगों के लिए रामबाण होगा। और इससे पहले का दो क्लास नहीं देखे हैं तो ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। इसमें केवल वही बताएंगे जो बोर्ड के द्वारा पूछा जाता है, ठीक है। केवल उसमें यही बताएंगे जो बोर्ड के द्वारा पूछा गया प्रश्न है, जो हर साल रिपीट करता है। 100% गारंटी के साथ इस बार आप लोग बोर्ड एग्जाम में मैथ्स के पेपर में 14 फरवरी को 95 करके आइएगा। बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 14 फरवरी को जैसा कि आप लोग जानते हैं है। और इस बार जो स्टूडेंट अभी तक मैथ्स में कुछ भी नहीं पढ़े हैं, आ जाइए, ये रामबाण का तीसरा क्लास पढ़ के जाइए। दावा है मेरा कि इस बार आप लोग ठोक के आइएगा एग्जाम में, मैथ्स के पेपर को धो दीजिएगा, ए टू जेड करवाएंगे दोस्तों। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस बार रामबाण का क्लास तो मिस नहीं करना है, धो के आना है मैथ्स के पेपर को। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए सबसे पहला आपके सामने है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आने वाले सभी सब्जेक्ट का वायरल क्वेश्चन आप लोगों के पास पहुंचता रहेगा। अगर इतना पढ़ लेते हैं तो समझिए आपका एक भी Objective Question नहीं छूटेगा और आप लोग 100% बना के आइएगा। हर साल ये क्वेश्चन रिपीट करता है। आइए क्वेश्चन नंबर 1 से श्री गणेश करते हैं। क्या बोला गया है, एक्स अक्ष का समीकरण है। तो एक्स अक्ष का समीकरण क्या होता है दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है एक्स अक्ष का समीकरण y बराबर 0 होता है। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, इंतजार करेंगे कमेंट का। और देखना चाहते हैं इस बार कौन-कौन स्टूडेंट जो है इस बार मैथ्स में झंडा लहराना चाहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, y अक्ष का समीकरण है, तो y अक्ष का समीकरण क्या हो जाएगा, तो x बराबर 0 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, x बराबर 0। X अक्ष का समीकरण y बराबर 0 और y अक्ष का समीकरण x बराबर 0, याद रखिएगा। काफी आसान क्वेश्चन है। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 3 है आपके सामने, ठीक है। काफी शानदार क्वेश्चन है। बोला गया है कि यदि वृत्त के व्यास के सिरों के नियामक दो कॉमा तीन और माइनस छह कॉमा सात है तो उनके केंद्र का नियामक क्या होगा, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि केंद्र का नियामक कैसे निकाला जाता है, दो बिंदु दिया गया है, एक दिया गया है दो कॉमा तीन और एक दिया गया है छह माइनस छह कॉमा सात। तो ये जो नियामक निकलता है इसके लिए आपको क्या करना होगा कि जैसे यहाँ पर 2 है, पहला पद और पहला पद को जोड़िए, तो पहला पद 2 है और माइनस छह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस चार, इसको भाग करना है 2 से, ठीक है। फिर कोमा, फिर देखिए उसी तरह से 7 और 3 को जोड़ेंगे दूसरा दूसरा पद को, तो 7 3 10 हो जाएगा, भाग करना है 2 से। अब 2 से काटेंगे 2 दूनी 4, यानी एक आ गया माइनस का 2, ठीक है, एक आ जाएगा माइनस का 2, इसको काटेंगे तो एक आ जाएगा दो पंचे दस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, माइनस दो कोमा पांच याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने चार नंबर की y बराबर दस का आलेख कैसी सरल रेखा में होगी। हो सकता है कि y बराबर पांच दे दे, दो दे दे, एक दे दे, बिल्कुल नहीं घबराना है, चौदह फरवरी को ए टू जेड क्वेश्चन करके आना है, ठीक है। तो y बराबर दस का आलेख कैसी सरल रेखा में होगी, तो आप सभी को पता होना चाहिए ये x अक्ष के समांतर होगी, ठीक है, x अक्ष के समांतर, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पांच है, बिंदु चार दशमलव पाँच कॉमा छः दशमलव पाँच किस पाद में स्थित है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमको जो भी यहाँ पर बिंदु दिया गया है उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, उससे कोई मतलब नहीं है कि हमको यहाँ पर चार दशमलव पाँच या छः दशमलव पाँच दिया गया हो, ठीक है। केवल हमको वहां पर देखना है कि साइन चिन्ह क्या चीज का है, तो दोनों में प्लस प्लस है, तो दोनों में प्लस प्लस होता है तो ये हमारा प्रथम पाद में होता है, याद रखिएगा। हम आपको पिछले वीडियो में बताए थे, नहीं देखे तो जाकर देख लीजिए, चारों डायग्राम हम आपको क्लियर करके बता दिए थे कि कौन में प्लस होता है और कौन में माइनस होता है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन है कि मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं। उम्मीद करेंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है आप सभी को पता होना चाहिए, ये होता है zero comma zero, option number C याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आइए क्वेश्चन नंबर सात को देखिएगा, बिंदु छह कॉमा माइनस पांच का एक्स नियामक है। तो आप सभी को पता होगा कि एक्स नियामक जो होता है, जो बिंदु दिया रहता है वही हमारा एक्स नियामक होता है। तो यहाँ पर एक्स नियामक क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा, जो कि बिंदु दिया गया है पहला छह और दूसरा माइनस पांच। तो ये हम जानते हैं कि ये एक्स होता है और ये वाई होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको एक्स नियामक छह ही हो जाएगा, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपके सामने, इससे पहले सात हो गया, हाँ आठ क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आठ है आपके सामने, ठीक है। काफी इंपोर्टेंट, सौ परसेंट लड़ेगा दावा के साथ, और यही सब क्वेश्चन हर साल रिपीट करता है। अगर जो देख के गया वो समझिए इस बार पेपर को धो के आएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ है कि बिंदु माइनस तीन कोमा माइनस पांच किस पाद में है। तो आपको सीधे दिमाग लेना है कि माइनस माइनस किस में होता है, तृतीय पाद में होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नौ नंबर में है प्रथम पाद में स्थित किसी बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी क्या कहलाती है। तो आप सभी को पता होना चाहिए एक्स अक्ष से दूरी हमारा कोटि कहलाती है, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दस है, बिंदु माइनस पांच कोमा चार किस पाद में स्थित है। तो कहने का मतलब हो गया कि माइनस और एक है प्लस, तो माइनस प्लस किस में होता है, द्वितीय पाद में होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु तीन कोमा माइनस चार में कोटि का मान क्या होगा। काफी आसान क्वेश्चन है, कोटि का मान क्या होता है, तो जो बिंदु दिया रहता है, x को हम भुजा बोलते हैं, y को कोटि बोलते हैं, तो y के स्थान पर चार है यानी माइनस चार, तो ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर होगा। एक एक क्वेश्चन को देख के जाइएगा दोस्तों, ये आप लोगों के लिए सजीवन बूटी का काम करेगा। जो भी देख के गया समझिए एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किसी बिंदु की x अक्ष से दूरी उस बिंदु का क्या कहलाती है? तो आप सभी को पता होना चाहिए x अक्ष से दूरी जो होता है वो हमारा कोटि कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। तेरह नंबर में है कि दो अक्षों के प्रतिच्छेदी बिंदु को क्या कहते हैं? काफी आसान क्वेश्चन है। दो, दो अक्षों के, दो अक्षों के प्रतिच्छेदी बिंदु को, यानी कि ये बीच वाला जो बिंदु है इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों? तो आप सभी को पता है इसको हम मूल बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मूल बिंदु बोलते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखेंगे। बोला है one plus cot square A का मान क्या होगा? यहाँ पर टू लिखा हुआ है, ठीक है, टाइपिंग यहाँ पर स्क्वायर में नहीं हुआ था इसलिए हम यहाँ पर one plus cot square A का मान क्या होता है तो आप सभी को पता होना चाहिए। ट्राइग्नोमेट्री का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। One plus cot square A का मान होता है कोसेक स्क्वायर ए, तो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए आइए दोस्तों, चैनल को पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि आने वाला सभी एग्जाम का क्वेश्चन लेना है तो चैनल सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, तो ही आपके पास वीडियो पहुंचेगा। ठीक है, कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी इस बार मैथ्स में अदर सब्जेक्ट में भी पेपर को धो के आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह रहेगा आपके सामने। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, देखिएगा। बोला गया है टेन एक डिग्री, टेन दो degree, tan three degree dot dot tan नवासी डिग्री का मान क्या होगा दोस्तों? तो देखिए यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या है कि टेन नवासी है और इधर कितना है टेन एक डिग्री है, तो कहीं ना कहीं टेन वन और टेन नवासी का मान कितना होता है वन। तो कहीं ना कहीं इस बीच में जो डॉट डॉट दिया गया है, इस बीच में जो डॉट डॉट दिया गया है तो इसमें कहीं ना कहीं टेन अठासी भी होगा। तो टेन अठासी और यहाँ पर टेन दो डिग्री, तो यहाँ से भी नाइन्टी डिग्री का देखिए एंगल का योग कितना हो रहा है, एंगल का योग 90 हो रहा है, इसका मतलब इसका मान एक होगा। ऑप्शन नंबर बी लगा के आइएगा, 100% आपका सही होगा। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हर साल आपको देखने को मिलता है। अगला है कॉस 90 माइनस ए का मान क्या होगा? उम्मीद करेंगे आप लोग ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। कॉस 90 माइनस ए पांच सेकंड का समय देते हैं, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा साइन ए हो जाएगा। ठीक है, कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। अगला क्वेश्चन है सेक 90 माइनस ए का मान क्या होगा? सेक 90 माइनस ए का काफी आसान क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन 100% 100% दावा के साथ कहेंगे कि ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। सेक 90 माइनस ए का मान क्या होता है दोस्तों? तो आप सभी को पता होना चाहिए कॉसेक ए होता है। ऑप्शन नंबर सी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 18 है, यदि फोर टेन ए बराबर चार तो ए का मान क्या होगा? तो सबसे पहले क्या कीजिए कि फोर से फोर काट दीजिए, तो यहाँ पर कितना निकलेगा, एक निकलेगा। अब टेन एक जो है किसका मान होता है, तो 45 डिग्री का मान होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि ए बराबर तीस डिग्री तो कॉस ए का मान क्या होगा? तो कॉस ए के जगह पर तीस डिग्री रखेंगे तो कॉस तीस का मान क्या होता है, तो आप सभी को टेबल नहीं पता है तो टेबल जाके देख लीजिए, हम बहुत ही शानदार तरीके से आपको बता दिए हैं।
और वहां पर याद भी नहीं करना है, आप लोग खुद से बना लीजिएगा टेबल। ऐसा शानदार ट्रिक आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, वीडियो नहीं देखें तो जाकर देख लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पर कॉस 30 डिग्री का मान जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा रूट थ्री बट्टा दो, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस बीस, निम्नलिखित में कौन सा सेक 60 डिग्री के बराबर होता है? तो सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि सेक 60 का मान होता कितना है, तो इसका मान होता है दो होता है। कितना होता है? सेक 60 का मान दो होता है। अब ऑप्शन में देखिए किसका मान दो है, तो कोसेक 30 का मान कितना होगा? बिल्कुल दो हो जाएगा। कोसेक 30 का मान हमारा बिल्कुल दो हो जाएगा, बिल्कुल दो होगा, आप सभी को याद रखना है। फिर ये साठ का मान नहीं होगा, ये हमारा साठ का मान भी नहीं होगा, ठीक है। ये कोसेक साठ का मान दो नहीं होता है, टेन साठ का मान आप जानते हैं कि रूट थ्री होता है, कॉट तीस का मान भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए याद रखना है, ये हो जाएगा दो डिग्री। चलिए अगला क्वेश्चन है कि one plus tan square A, one plus tan square A का मान क्या होता है? तो आप लोग को पता ही होना चाहिए कि ये होता है सेक स्क्वायर ए होता है, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। चौदह फरवरी को दोस्तों, कल चौदह फरवरी है, रामबाण का क्लास छोड़ के नहीं जाना है, तीसरा क्लास है, दो क्लास नहीं देखे तो जाकर देख लीजिए, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आइएगा, पेपर को धो के आइएगा, ये मेरा दावा है। सारा क्वेश्चन वही है जो हर साल रिपीट करता है, देख के तो जाइएगा जरूर। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर बाईस, कॉट 90 डिग्री माइनस ए बराबर क्या होता है? तो काफी आसान क्वेश्चन है, कॉट 90 माइनस थीटा क्या होता है? तो ये होता है टेन ए, ठीक है, या टेन थीटा कह लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपके सामने तेईस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेईस है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्या बोला गया इसमें, यदि ए और बी दो ऐसे न्यून कोण हो कि साइन ए बराबर कॉस बी, तो आप जानते हैं कि साइन ए बराबर अगर कॉस बी होता है तो हमारा थीटा का मान जो ए का मान हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 45 डिग्री। ए का मान क्या होता है, 45 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ए का मान 45 और बी का मान भी 45 होगा, चूंकि साइन और कॉस का 45 का मान ही बराबर होता है। तो आपसे ए और बी बोला गया है, तो ए भी 45 बी भी 45, यानी 45 45 90 डिग्री, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि कॉस एक डिग्री, कॉस दो degree, cos three degree dot dot cos ninety degree का मान क्या होगा? तो आप देख रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोगों को चौंकाने वाला क्वेश्चन लगेगा ये, लेकिन काफी आसान है। देखिए कैसे, सबसे पहले तो ये देखिए इधर एक दो डिग्री का मान मालूम नहीं है, लेकिन कॉस 90 का तो मालूम होगा, कॉस 90 का मान जीरो होता है। अब बताइए जीरो को किसी भी संख्या से गुना करेंगे, चाहे इधर कुछ भी आ जाए, वो हमारा रिजल्ट जीरो ही देगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा पच्चीस, sine square A plus cos square A का मान क्या होगा? साइन स्क्वायर है ये, यहाँ पर टू ए नहीं समझना है, ये साइन स्क्वायर है, ध्यान रखिएगा। साइन स्क्वायर ए और कॉस स्क्वायर ए का मान क्या होता है, उम्मीद करेंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। फिलहाल इसका आंसर जो हो जाएगा वो एक हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। दोस्तों चौदह फरवरी को ये रामबाण का पच्चीस क्वेश्चन जो हम करवा रहे हैं, ये हमारा तीसरा क्लास है, जरूर देख के जाइएगा। चौदह फरवरी को इस बार मैथ्स में वही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जो यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं, ये हर साल रिपीट करता है, तो उम्मीद करेंगे आप लोग जरूर देख के जाइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सभी सब्जेक्ट का क्वेश्चन आप लोग के पास पहुंचता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।